हेलो एबरीबन आप सभी अगनवाडी कारे करताओं का एक बहुत इंफर्मेटिव और यूजफिल वीडियो पर मैं फिर से स्वागत करता हूँ आगनवाडी से विकाओं के मानदे या पोशार राशी में कटवती के साथ साथ उसके अंदर से जुड़ी महिला परविक्षिकाओं के मानदे से एक महिने के 25 परतिसत राशी कटवती करने का आदेश पटना जिरे के डियेम के द्वरा दिये जा चुका है जी हाँ कुछ चीजे होती है जिसको आप में गल्ती नहीं करनी है अगर यहाँ पर कोई भी मिस्टेक ये गल्ती पकड़ी जाती है तो उसको गंबीर समस्य मानते हुए ऐसी कारवाई की जाती है दीम महोदय के द्वरा आंगर मड़ी के अंदर की सिविकाओं के पोशहार रासी में से जो पैसा काटने की बात की गई है आखे क्यों की गई है पोशहार का पैसा क्यों कटेगा इसके अलावा लेडी सुरुबाजार महिला पर विछी काओं का मानते 25 परतिसद क्यों कटेगा इसके समझों जो खबर निकले चले हम आपको दिखाएता हूँ, साथ मैं आपको तीन, चार, पांच पॉइंट्स ऐसे बताऊंगा जिस पर आपको आपको आपके आंगनवाडी के अंदर परहे मैं सा ततपर रहाना है, अगनवाडी के अंदर से जुड़ी चार सेविकाओं और परवेक्षिकाओं के मांदे में कोटोती का आदेश पारित हो चुका है, इस वीडियो में मैं आपको चार-पांच बिंदू ऐसे बताऊंगा जिसके आपको आपके आगनवाडी के अंदर पर किसी भी बरकार की कौमी या कोता ही नहीं होनी चाहिए, अगर ऐसा होता है तो कही ने कही इसी प्रकार की कारवाई होगी आपके मान दे और पोसाराशी से ही कोटावती कर ली जाएगी अब आखिर ये कहा की खबर आप लोग देख पर है बिहार के रहाजानी पटना से खबर है और पटना जीले के जो डीम है सीरसत का पिल असोक इनके दोरा जो है आगनवाडी केंदरों के संचलन और परवेक्षगन में लापरवाही बरतने वाली आगनवाडी सेविकाओं और उस केंदर से जुड़ी परवेक्षगाओं पर कारवाई की गई है ती एच आर पंजी के संधारन में लापरवाही मिली है केंदर का वीथिवत संचलन नहीं किया जा रहा था जाच में पंजीकृत बच्चों के विरुद उपस्तित बच्चों की संख्या कम थी आदी मामलों में छो आगनवाडी सेविकाओं पर कारवाई की गई है लिखा गया इन में दो सेविकाओं के एक महिने के मांदे से 25% की कटवती की गई है अब डी एम के अस्तर का आदेश है तो ये पैसा कटना निश्चित है और इससे कोई बचा नहीं सकता अब यहाँ पर देखिए इस दो सेविकाओं के मांदे से 25% रासी कटेगी मार्च का महिना जो बीता हुआ है या अगर अपरिल के बात करें तो यहाँ पर 7000 रुपे मांदे मिलता है और उसका 25% अगर कट जाता है तो कहीं न कहीं 1750 रुपे उनका स्कीत है माइनस हो जाएगा दो सेविकाओं के बारे में अगर यहाँ पर लिखा गया तो इसके बारे में बात करें इसके अलावा एक सेविका से एक महिने के टी एचार की पूर्ण वसूली की गई है यानि की एक सेविका से टी एचार का जो पूरा पैसा दिया गया था एक महिना वितन करने के लिए पूरा पैसा वसूल करने का देश डीम ने दिया एक और ने सेविका को चेतावनी दी गई है दो आगनवड़ी सेविकाओं से पंजीक्रित वो पश्चित बच्चों के अंतर के स्वम्तुले पोसहार रासी के मांदे से वसूली की गई है वहीं गुर्वत्ता पूर्ण रिक्षन नहीं करने के कारण दो महिला प्रविक्षिकाओं को चेतावनी के साथ एक महिने के मांदे से 25% की कटोवती की गई है यानि बात किलियर है सबसे बड़ा मुद्धा हमें से टीएचार कराता है टीएचार का रोजिस्टर आप लोग मेंटेन रखें बच्चों को उपसेती और खुद की उपसेती ड्रेस में बनाया रखें जिस दिन जो भी पसार मेन्यू को अनुसर बनाना वहीं बनाया भले बच्चे खाया नहीं खाया वह अलग बात है इसके अलावा जो है के अंदर पर साफ सफाई रखें और पोसन ट्रेकर एप और ओल्लाइन काम करते रहें यह चार-पांच बिंदू ऐसे है जहां पर आप सही तरीके सा हमेसा काम करते हैं किसी परकार के निरिक्षान किसी परकार के जाहस में कभी कोई दिकत नहीं आएगी यहाँ पर दिकत इसलिए आई कि टीएचर का रजिस्टर जो था वो सही नहीं था उसमें लापरवाई मालूम चली है इसके अलावा जो बच्चे रजिस्टर थे और जो बच्चे के अंदर वो उपरस्थिति संख्या में काफी कमी पाई गई है इसलिए कहीं मांदे कटा गया है तो कहीं पोसहार की पुरा पैसा वो सुल लिया गया और साथ मेलेस पर भी करवाई की गई है तो यह चीजे हैं आप देख पाने किस परकार फिरल करवाई चल ले आपने काम सही तरीके से करें कोई कोई दिकत नहीं आगी फानली इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद